durg शहर में इन दिनों सड़क किनारे अतिक्रमण कर व्यवसाय करने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है। वहीं durg निगम की अनदेखी से मुख्य चौक चौराहों पर ट्रैफिक व्यवस्था लचर नजर आई।
durg नगर निगम की अनदेखी और सिर्फ खानापूर्ति अभियान के चलते शहर भर में फुटकर व्यवसाय करने वाले लोगों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जिसके चलते शहर में ट्रैफिक व्यवस्था लचर बन गई है। आप देख सकते हैं durg के मुख्य भाग पटेल चौक पर फल बेचने वाले व्यवसायी द्वारा सड़क को जाम करने के साथ ही आवागमन में अवरोध पैदा कर रहा है, जिन्हें कई बार durg नगर निगम की टीम द्वारा हटाया भी गया, मगर नतीजा जस के तस रहा। इसी कड़ी में शहर की ट्रैफिक व्यवस्था को बनाने durg यातायात पुलिस द्वारा चौक पर फल दुकान लगाने वालों पर फटकार लगाकर सड़क पर फैली दुकानों को समेटने निर्देश दिया गया। इसके बाद यहां लगी दुकानों के चलते ट्रैफिक सिग्नल भी नहीं दिखाई दे रहा है। साथ ही चौक पर लगी सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा भी नजर नहीं आ रही है। अब देखना होगा कि शहर की ट्रैफिक व्यवस्था सुधारने में durg नगर निगम और यातायात विभाग किस तरह से कार्रवाई कर आवागमन को सुगम बनाता है। ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.